जम्मु कश्मीर में नेताओं की नजरबंदी पर सरकार द्वारा अदालत में दाखिल जवाब से नरास नेशनल कॉन्फरेंस नी वीरवार को पार्टी नेताओं की एक बैठक बलाई है जिसमें आगे की रन निती तै की जाएगी पार्टी अदेक्ष फारुक अब्दुल्ला की ओर से वीरवार शाम पांच बजे बुलाईगी बैठक में पार्टी के वरिष्ट नेताओं में अली महौमद सागर, अब्दुलरहीम राथर, महौमद शफियूरी समेद कई अन्य नेताओं को आमंतित किया गया है 5 अगस 2019 के बाद ये पहला मौका है जब राजनितिक नेताओं की बैठक होगी मालम हो कि सरकार ने हाई कोट में जवाब दाखिल किया था कि पार्टी का कोई नेता नजरबंद नहीं है